पेपर टू योग विषय, जिसमें हमने बॉडी को इंट्रोड्यूस किया था, Human body को। एक तरह से हमारी बॉडी अगर हम सीधे खड़े हो जाएं और हाथ योग निद्रा में थोड़ा सा दूर हो जैसे, ठीक है, हथेली हमारी सामने, ठीक है, तो हमारी कौन सी कौन सी स्थिति थी? एनाटॉमिकल पोजीशन बोला गया था उसको, एनाटॉमिकल पोजीशन। एनाटॉमी में जब शुरुआत करते हैं बॉडी को डिसाइड डिफाइन करना, तो यहां से स्टार्ट होता है, ठीक है। इसमें से अगर हम एक क्रॉस इस तरीके से लगा दें जिससे हमारा सुपीरियर और इन्फीरियर, ठीक है, दो पार्ट बन जाएं बॉडी के, अप और डाउन ऐसे, तो वो उस प्लेन का नाम क्या होगा? डॉक्टर गायत्री शर्मा जी, उस प्लेन का नाम क्या होगा? क्वेश्चन मेरा समझ में आ रहा है गायत्री जी? उस प्लेन को क्या कहेंगे हम? Ranjana Sharma ma'am please answer दिया करें। रंजना शर्मा मैम आपको बहुत टाइम हो गया है, आंसर देना ही देना है। रंजना शर्मा मैम आंसर नहीं देंगे तो बहुत गलत बात है, आपको देने देना आंसर। सर उसको बोलेंगे हम ट्रांसवर्स। ट्रांसवर्स प्लेन का कुछ दूसरा नाम बता सकते हैं क्या सर? सेकंड नेम भी होना चाहिए, हॉरिजॉन्टल बोलेंगे, जमीन के साथ में है हॉरिजॉन्टल, ठीक है, ओके। एक प्लेन ऐसा है जो आपकी बॉडी को साइड में बांट देगा, एक ऐसी लाइन इमेजिन करें जो बॉडी के बीच में से जाए, जिसके कारण आपकी बॉडी लेफ्ट एंड राइट दो भाग में अगर बंट जाए, तो उस प्लेन का क्या नाम होगा? हर्षिता शर्मा मैम, साइड में बांटा आपको तो सैजिटल प्लेन, है ना, सैजिटल प्लेन, या साइड में बांटा है और साइड क्या बनी, लेफ्ट और राइट, एल से एक नाम और आ सकता है यहाँ पर, लेटरल प्लेन, ठीक है, मतलब साइडें बन गई आप, प्लेन साइडें बना दी आपकी। एक प्लेन ऐसा हो सकता है आपका जो आपकी बॉडी को फ्रंट और बैक में बांटे, ऐसे अगर आप इमेजिन करें, है ना, आधा हिस्सा आगे फ्रंट, ठीक है, ऐसा फ्रंट और बैक अगर बना दे, या ये कहें एंटीरियर बोले तो फ्रंट और बैक की बोले तो पोस्टीरियर, एंटीरियर का उल्टा। एंटीरियर की जगह आप कहें तो वेंट्रल वर्ड यूज कर सकते हैं, वेंट्रल या डोर्सल। ये ऐसे शब्द याद रखना, एग्जामिनर पूछेगा। पूनम सिंह मैम मजाक नहीं चल रही है यहाँ पर, है ना, आप हर चीज को मजाक में लेते हैं, टाइट हो जाइए। छोटी छोटी बारीकियां पूछ रहा है, इतनी बेसिक बातें पूछ लेता है कभी कभी तो इमेजिनेशन में नहीं कि अरे ऐसा भी क्वेश्चन बन सकता है क्या, है ना, ऐसी चीजें पूछ लेता है। तो प्लीज इसको करना ही करना है आपको, ठीक है। ये पूछ सकता है। तो फ्रंट और बैक ये दो साइड हो सकती है। फ्रंट को हमने एंटीरियर, वेंट्रल और फ्रंट बोला, बैक को हमने पोस्टर, पोस्टीरियर, डोर्सल या बैक ये बोला। क्या नाम देंगे इस प्लेन का? प्लेन का क्या नाम होगा? कौन सा प्लेन है जिसके कारण हमारा शरीर आगे और पीछे है ना, फ्रंट बैक में बटा, क्या नाम है इस प्लेन का? जल्दी से गायत्री शर्मा मैम, इतनी देर होगी आंसर नहीं दे पा रहे आप, क्या पता नहीं है क्या आपको प्लेन का? फ्रंटल, ठीक है, क्या नाम दिया? फ्रंटल प्लेन, क्योंकि फ्रंट में बांट दिया फ्रंटल। और फ्रंट से आर ओ एन ऐसा कोरोनल, कोरोनल से स्पेलिंग मिलती जुलती है, एग्जाम में तो ऑप्शन होंगे आपके पास, थोड़ा सा मैच कर लेना, कोरोनल प्लेन।
ठीक है, ओके। बट हमेशा ऑप्शन पर डिपेंड होके मत जाना, ठीक है, क्योंकि एग्जामिनर कई बार मिलता जुलता जानबूझ के गलत स्पेलिंग वाले ऑप्शन दे देगा। जैसे कोरोनल के साथ में आपको कई सारे ऑप्शन दे सकता है वो, कोरोनल प्लेन है या सोरोनल है, ठीक है, या डोरोनल है, ऐसे सेम से दे दिए तो आप ओरो ओरो को मैच मैच करना, मतलब पूरा थोड़ा सा ध्यान रखना, कोरोनल एक्चुअल स्पेलिंग आपको थोड़ा सा पता होनी चाहिए क्या प्लेन है, ठीक है, कोरोनल प्लेन। ये तीन प्लेन थे जिसके बेस पर हमारी लैंग्वेज हुई। तो जैसे कुछ शब्द और हमने देखे थे एनाटॉमी आदि बारे में, और डोर्स एक था प्रोक्सिमल, प्रोक्सिमल क्या था, ज्वाइंट के जस्ट पास में, पास में, ठीक है, और डोर्सल मतलब दूर। तो आप हर अंग को आप डिफाइन कर सकते हैं अच्छे से, अब आपको समझ में आ गया। जैसे मैं ये कहूं कि ear are proximal to shoulder, है ना, देन नी, है ना, कान जो है घुटने की अपेक्षा कंधे के ज्यादा पास में है, क्लियर है ना, ठीक है, ऐसे हम वर्ड यूज कर सकते हैं। तो पास और दूरी को दर्शाने के लिए प्रोक्सिमल और डोर्सल वर्ड यूज करते हैं। सॉरी सॉरी क्षमा चाहूंगा, डोर्सल गलत लिख दिया, डिस्टल, डिस्टल, ठीक है, डोर्सल तो पीछे का होता है, distal. Thank you so much Sakshi Kataria ma'am, thank you. Dorsal नहीं होगा, मैं माफी चाहूंगा, गलती से लिखा गया, डिस्टल होगा ये वर्ड, डिस्टल मतलब दूर के लिए, ठीक है। तो डिस्टल मतलब आपका कान जो है घुटने से ज्यादा दूर है और शोल्डर के पास में है, कान आपके गर्दन के ज्यादा पास में प्रोक्सिमल है, शोल्डर से डिस्टल में है, ऐसे अपेक्षाकृत आप मापते होते हैं, ठीक है। एक और क्या वर्ड आया था, प्रोक्सिमल हो गया, ठीक है, सुपीरियर इंफीरियर हो गया था, ये शब्द भी हमने देख लिया था, एंटीरियर पोस्टीरियर हो गया था, ये कुछ शब्द हमने जाने थे। इसके अलावा एनाटॉमिकल पोजीशन हमारी पूरी हो गई थी, ठीक है। मीडियल लेटरल हो गया था, लेटरल बोले तो दूर जो होता है लेफ्ट में या राइट में होता है, मिड लाइन से जितना दूर जाएगी आप लेटरल में होता है, ठीक है, ओके, उसको बोलते हैं। तो ट्रांसवर्स फ्रंटल सैजिटल प्लेन हो गया, कैसे कैसे गुजरते हैं हमारे शरीर में से, कहां कहां से गुजरते हैं, क्या क्या बनाते होते हैं प्लेन, किस रूप में हमारे भाग को बांटते हैं। ये इन शॉर्ट हमारी कुछ थोड़े छोटे शब्द थे जिनको हमने जाना था। Doctor Gayatri Sharma ma'am, सुपी सुपरफिशियल, छोटी सी शब्द है, इसमें कोई टिपिकल चीज लग रही है क्या? सुपरफिशियल का मतलब है कि धरातल के जस्ट पास में, जैसे हमारे जो सिर के बाल हैं, हेयर्स, ठीक है, वो सुपीरियर टू स्किन है। क्या है? सुपीरियर, सुपरफिशियल, सॉरी सुपरफिशियल है टू स्किन, ठीक है, मतलब स्किन के ऊपर ऊपर पाए जाते हैं, ठीक है, सरफेस के ऊपर पाए जाते हैं। और veins are deeper, veins are deep, ठीक है, हेयर्स की अपेक्षा तो वेन्स डीप में ही होती है, शरीर के अंदर तो बाल नहीं होते, स्टमक के अंदर बाल नहीं है, बाहर वाली स्किन पर है, सुपरफिशियल है हेयर्स। और वेन्स, ब्लड या कुछ और आप कुछ बोलेंगे एक्स वाई जेड अंदर की चीज, बोन्स आदि, वो क्या है, डीप में है, ठीक है, ऐसे ही बोलनी है। एक बोन की बात करें, बोन की हड्डी तो आप जानते होंगे, ठीक है, बोन्स, बोन्स के जस्ट ऊपर एक लेयर पाई जाती है, बोन्स के ऊपर जस्ट एक लेयर, उस लेयर को हम क्या बोलते हैं, पेरियोस्टियम। क्या बोलते हैं, पेरियोस्टियम।
ठीक है, और बोन्स के जस्ट बीचों बीच में एक कैविटी पाई जाती है, कैविटी बोले तो खाली जगह, जिसमें एडिपोज टिश्यू भरा रहता है। आगे की बातें हैं, बस मैं यहां पर मेरा टिश्यू कौन सा है क्या है ये बताने की अपेक्षा मेरा उद्देश्य यहां पर ही है साक्षी कटारिया मैम कि सुपरफिशियल और डीप को समझाना। तो हम ये कहेंगे सुपेरियोस्टियम इज सुपरफिशियल, सुपरफिशियल, ठीक है, और ये adipose tissue in bone is in deep, ठीक है, डीप एडिपोज टिश्यू ये डीप में हो जाएगा। किसी भी अंग को आप ले लेंगे, उस अंग का बाहरी हिस्सा, बाहर बाहर वाली लेयर सुपरफिशियल है, आउटसाइडर में हो, ठीक है, और अंदर चले गए तो वो डीप में, ठीक है, दूर सरफेस से दूर गए तो। सेम ऐसे विसरल पैराइटल है कि जैसे विसरल पैराइटल, पैराइटल में जो ऑर्गन को कवर करते हैं, जैसे पेरियोस्टियम को हम पैराइटल कहें कह सकते हैं सर, बाहरी लेयर है, ठीक है, विसरल में अंदर की चीज ले सकते हैं, ये अंदर वाली कैविटी विसरल कह सकते हैं, अंदर आएंगे, ठीक है, ऐसा बस इतना ही है। बाकी जैसा अंग आएगा आपका वैसा डिफाइन कर लेना। इसके अलावा कुछ और बहुत सारे शब्द होते हैं, उनको भी हमें जानना चाहिए। जैसे शरीर में आपने कुछ आ, कार्डियो, कार्डियो वर्ड किसके लिए होगा? हार्ट के लिए होगा, ठीक है, हार्ट के लिए। रीनल वर्ड किसके लिए होगा? जहां पर भी रीनल लगी समझ जाना किडनी की बात हो रही है, ठीक है। हिमेटो वर्ड जब समझ में आए, हिमेट, ठीक है, हिमेटोलॉजी समझ लेना ब्लड की बात हो रही है, ठीक है। साइट वर्ड आए, सी वाई टी ई, समझ लेना सेल की बात हो रही है, कोई सेल जैसे ओस्टियोसाइट, ठीक है, ऐसे ल्यूकोसाइट या एरिथ्रोसाइट, ये कोई सेल की बात हो रही होगी यहाँ पर, ऐसे समझ लेना आप लोग, ठीक है, साइट का। और क्या वर्ड होते हैं, जैसे रीनल हो गया, हिपैटिक, हिपैटो वर्ड आए। वैसे तो आगे जैसे जैसे पढ़ते जाएंगे वैसे वैसे हमारे शॉर्ट वर्ड्स याद होते जाएंगे। अभी इनको रट्टा लगाने का मन है तो लगा लेना, नहीं तो धीरे धीरे आप पढ़ते जाएंगे ना वैसे वैसे आपके लिए छोटे छोटे शब्द आते जाएंगे। हिपैटो जो होता है लीवर के लिए, हिपैटिक वर्ड आपने सुना ही होगा, ठीक है, लीवर, ओके। इसके अलावा जैसे और मसल्स के लिए बात करें, मसल्स के मायो, मायो, मायो वर्ड जो है मसल के लिए प्रसिद्ध हो जाता है, ठीक है। न्यूरॉन तो आप जानते ही हैं, ब्रेन नर्वस सिस्टम के लिए सेल है ये, नर्वस सिस्टम के लिए, ठीक है। ऐसे ही एक्सो वर्ड जब भी आएगा, एक्सो, एक्सो बनता है एग्जिट से, एग्जिट मतलब बाहरी, बाहरी, ठीक है, बाह्य है। एंडो वर्ड जब लगे तो समझ लेना आंतरिक है, अंदर है। जैसे आपसे एक बात मैं कहूं कि मेरे पास में एक एंडोक्राइन सेल है, एंडोक्राइन, तो बताओ वो क्या कर रही है, बाहर सिक्रेट कर रही है या अंदर, है ना, सिंपल सी बात है, अंतःस्रावी है उसका नाम या बाह्यस्रावी है, तो डेफिनेटली अंदर वाली सेल होगी, या ये कहें एंडोन्यूरियम। एंडोन्यूरियम ये समझ लो एक वर्ड है, न्यूरॉन है एक, मान लीजिए एक न्यूरॉन है, उस न्यूरॉन की बहुत सारी लेयर हो सकती है। अब ये बताओ एक एंडोन्यूरियम एक पार्ट है, ये न्यूरॉन्स की कौन सी लेयर है, अंदर की है, बाहर की है, या अंदर बाहर दोनों की है? एंडोन्यूरियम जब लग जाए नाम, तो एंडो जब लग गया आगे समझ लो कुछ भी है मुझे नहीं पता, एंडो वर्ड है तो समझ लो अंदर का ही रिप्रेजेंट करेगा ये, बस सिंपल एंडो। और एक्सोन्यूरियम होता, वैसे होता नहीं है, एक्सोन्यूरियम होता वर्ड तो वो बाहर को रिप्रेजेंट करता, बस एक्सो एंडो, इतनी सी बात है, ठीक है। आपको ये बेसिक इस तरीके से क्लियर होना चाहिए कि एंडो का मतलब क्या है, एक्सो का मतलब क्या है, इस तरीके से। और osteo word, osteo, O S T E O, osteo word लग जाए तो ओस्टियोसाइट है ना, ओस्टियो अर्थराइटिस, ऐसे ओस्टियो, ओस्टियो वर्ड होता होता है आपके बोन्स के लिए, बोन्स के लिए रिप्रेजेंट करते हैं। ओस्टियो को हम बोन्स के रूप में जानते हैं, बोन से रिलेटेड, मतलब बोन ही नहीं, बोन से रिलेटेड कुछ भी। एक अर्थ, O R T H O, ortho सुना होगा, एक्चुअल में अर्थ वर्ड होता है अर्थ, ये वर्ड होता है ज्वाइंट्स के लिए, जैसे अर्थराइटिस, तो समझ लो अर्थराइटिस ज्वाइंट में दिक्कत है, बोन की दिक्कत नहीं है। बोन की दिक्कत होगी तो ओस्टियोआर्थराइटिस हमने बोला, ओस्टियो ऑस्टियोपोरोसिस बोल दिया है ना, ऐसा कुछ बोलेंगे, ठीक है, ओस्टियोमलेशिया बोल देंगे, ऐसे वर्ड। अर्थराइटिस बोल रहे हैं तो वो बोन की दिक्कत नहीं हो रही है, बोन जब ज्वाइंट बना रही है ना तो वहां के आसपास की दिक्कत है अर्थराइटिस, मेनली अर्थराइटिस जब वर्ड यूज किया जा रहा है, ठीक है, ओके, जो कहीं ना कहीं बोन से भी इनडायरेक्टली कनेक्टेड हो जाती है, बट मेनली वो ज्वाइंट की प्रॉब्लम होती है अर्थ। ऐसी आइटिस वर्ड होता है, I T I S, itis. Itis word जब किस, किसी शब्द के पीछे लगेगा तो समझ लो कि उसका मतलब है इन्फ्लेमेशन, और इन्फ्लेमेशन का मतलब है स्वेलिंग प्लस में हल्का सा पेन और रेडनेस। जैसे हमें चोट लग जाए तो चोट लगने पर इन्फ्लेमेशन हो जाती है हमारे शरीर में, जैसे घाव हो गया तो स्वेलिंग भी आ जाती है, हल्की सी दर्द होता है, पेन भी होता है, रेडनेस, रेडिश हो जाती है स्किन, है ना, रैशेस वगैरह हो जाते हैं, तो उसको हम इन्फ्लेमेशन बोलते हैं। ऐसे ये इन्फ्लेमेशन हमारे, अगर सपोज करो ये इन्फ्लेमेशन हमारे बड़ी आंत में हो जाए, बड़ी आंत का नाम क्या है रश्मि माते मैम? बड़ी आंत का कुछ नाम होता है क्या? बड़ी आंत, लार्ज इंटेस्टाइन का कुछ नाम है क्या हमारे शरीर में? क्या नाम है सर? कोलन। तो कोलन है बड़ी आंत का नाम, और कोलन में आइटिस जुड़ जाए, आइटिस जुड़ जाए तो इसका मतलब समझ लो क्या हो गया, कोलाइटिस हो गया, कोलाइटिस। अब कोलाइटिस में बताओ क्या प्रॉब्लम है? कोलाइटिस में आपके बड़ी आंत के अंदर इंफ्लेमेशन हो चुका है, ये हम कहेंगे इंफ्लेमेशन हो चुका है, ठीक है, इंफ्लेमेशन, ओके। ऐसे ही और बोला जाए पेप्टिक अल्सर, ठीक है, अल्सर वर्ड क्या होता है? छाले को रिप्रेजेंट करता है अल्सर। अल्सर जो होता है वो घाव यानी छाले का रिप्रेजेंटेशन होता है। माउथ अल्सर बोलते हैं तो मुंह के अंदर छाले हो गए, ठीक है। पेप्टिक अल्सर यानी पेट के अंदर छाले हो गए। पेट में कहां कहां पर? ड्योडिनल में अल्सर हो सकता है, आपके स्टमक में हो सकता है, या ईसोफेगस जो है वहां पर अल्सर हो सकता है, जहां पर भी जगह मिलेगी वहीं पर अल्सर हो सकता है, ठीक है, ओके। एक वर्ड और होता है हाइपो एंड हाइपर।
एक वर्ड लगे हाइपो एंड हाइपर, बोल देते हैं क्यों हाइपर हो रहे हो, है ना, ज्यादा हाइपर मत हो, ऐसा बोलते हैं। हाइपर मतलब ज्यादा करना किसी चीज को ज्यादा, जैसे गुस्सा, हाइपर होना मतलब गुस्सा, हाइपर टेंशन बढ़ा दे, टेंशन ज्यादा हो रही है, है ना, हाइपर बीपी बोले तो बीपी ज्यादा हो गया, हाई हो गया, हाइपर, ठीक है। और हाइपो बीपी मतलब हाइपोटेंशन, हाइपो मतलब कम को रिप्रेजेंटेशन करता है, कम की तरफ, हाइपर मतलब ज्यादा की तरफ, ठीक है, हाइपर होना। ओके, हाइपरटेंशन कम बीपी को दर्शाएगा या ज्यादा बीपी को दर्शाएगा बताओ? हाइपर बीपी है ना, हाइपरटेंशन वर्ड यूज करें तो हाइपरटेंशन का मतलब होगा कि बीपी ज्यादा है, है ना, दबाव ज्यादा है, ऐसा। हाइपो मतलब कम है, ठीक है, ओके। जैसे एक वर्ड यूज किया जाए हाइपोग्लाइकीमिया, वर्ड यूज किया हाइपोग्लाइसीमिया वर्ड बोल देते हैं आप, कीमिया बोलते हैं, ग्लाइकीमिया। ग्लाइकीमिया ग्लूकोज को रिप्रेजेंट करता है और हाइपो मतलब कम। अगर किसी व्यक्ति को हाइपोग्लाइकीमिया है तो इसका मतलब उसके अंदर शुगर लेवल या डायबिटीज उसको है या नहीं है, बस ये बताओ डॉक्टर पूनम सिंह मैम, उसको डायबिटीज है या नहीं है? हाइपोग्लाइकीमिया की कोई स्टेट में है तो उसको डायबिटीज रोग है या नहीं है? आपसे इनडायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाएगा, डायरेक्ट नहीं पूछेगा कोई भी, इनडायरेक्टली। तो साक्षी कटारिया मैम, उसको डायबिटीज नहीं है। हाइपोग्लाइकीमिया का मतलब है कि ग्लूकोज लो है, ठीक है, ग्लूकोज का लेवल यानी शुगर का लेवल बॉडी में कम है, और शुगर का लेवल किसी बॉडी में कम होता है तो उसको हम शुगर का रोगी नहीं बोलते हैं, उसके अंदर तो शुगर कम है। जिसके अंदर शुगर लेवल ज्यादा है वो डायबिटिक है, ठीक है, शुगर लेवल ज्यादा है ब्लड में स्पेशली। और यहां पर अगर ब्लड में हाइपोग्लाइकीमिया है तो सर डेफिनेटली शुगर रो, रोगी तो नहीं है, वो और ही ज्यादा कमजोर है, वो बस ऐसे ही फिर रहा है, बस चल फिर रहा है, कमजोर। डायबिटीज पेशेंट को डायबिटीज, यहां पर एक नोट और करना साक्षी कटारिया में, डायबिटिक जो पेशेंट होगा उसको एक शब्द मेलाइटिस होता है, एक होता है डायबिटिक, और क्या होता है दूसरा इंसिपिडस, दो शब्द होते हैं। जब इंसिपिडस होगा तो हो सकता है उसमें हाइपोग्लाइकीमिया देखने को मिले, जब डायबिटीज मेलाइटिस होगा तब उसमें शुगर लेवल ब्लड के अंदर हमेशा ज्यादा ही मिलेगा। ये शब्द ध्यान रखना साक्षी कटारिया में, क्लियर है? ओके डन सर। तो दूसरी बात, टैकीकार्डिया, टैकी शब्द सुना होगा, माइक्रो और मेगा, माइक्रो और मेगा, माइक्रो शब्द सुना है, माइक्रो और मेगा, मेगा मतलब लार्ज साइज में, ठीक है, माइक्रो मतलब छोटे साइज में, सूक्ष्म साइज में, ठीक है। माइक्रो, माइक्रो जो भी शब्द होगा, माइक्रो जैसे माइक्रो ऑर्गन्स, माइक्रो ऑर्गेनल का मतलब है कि बहुत ही सूक्ष्म तत्व, बहुत छोटे अंग, और मेगा ऑर्गन्स मतलब लार्ज ऑर्गन, जैसे liver is mega in size, है ना, और हमारे salivary gland is micro in size, है ना, लीवर की अपेक्षा, लीवर की अपेक्षा, ओके। और एक होता है टैकी और ब्रेडी, ये दो शब्द होते हैं, टैकी और ब्रेडी।
T A C H Y, tachy, tachy, T A C H Y, T, तय से है, ते, तय से तेज, कि कोई चीज की गति तेज हो जाना। नॉर्मली हार्ट के लिए यूज होता है, जैसे टैकी कार्डिया, तो कार्डिया हार्ट के आगे टैकी वर्ड लग गया तो इसका मतलब क्या है, हार्ट हमारा क्या हो गया, तेज हो गया सर, है ना, तेज हो गया। और ब्रेडी का मतलब क्या है, ब्रोड सा हो जाना, ब्रोड जो चीज होती है, मोटा हैवी व्यक्ति होगा वो धीरे धीरे चल पाएगा, दौड़ नहीं पाएगा, तो उसका मतलब स्लो, ब्रेडी वर्ड लगे स्लो, तो जिसकी, जिसको हम ये कहें ब्रेडी कार्डिया हो गया किसी व्यक्ति को, तो इसका मतलब है कि उसका हार्ट जो है स्लो हो गया है, धड़कन उसकी धिक धक धक धीरे हो गई है, ठीक है, धीरे हो गई है। ओके, एक जैसे मेगा वर्ड से, मेगा जब शब्द जैसे याद आया, मेगा है ना, एक मेगा नाम से एक बीमारी होती है एक्रोमिगेली, मेगाली। अब मेगा वर्ड आ गया तो ये मेगा है, इसमें कुछ ना कुछ बड़ा हो रहा है, कुछ चीज बड़ी हो रही है, पता नहीं क्या हो रही है। एक्रोमिगेली में एक्चुअल में पिट्यूटरी ग्लैंड से कुछ हार्मोन्स हैं वो ज्यादा निकलने लगते हैं, जिसमें शरीर जो होता है चौड़ा होने लगता है, लंबा चौड़ा हो जाता है, खली जैसा हो जाता है, ऐसे मुंह आदि सब हाथ पैर आदि है ना बड़े होने लगते हैं, एक्रोमिगेली, मेगा, मेगा का मतलब ये होता है, ठीक है, ओके, चौड़ा होने लगता है। आशा करता हूं सारे शब्द हो गए होंगे, बाकी अगर कोई बीच में आगे शब्द आएगा तो उसको हम आगे करते जाएंगे। एक, हाँ, एक और शब्द होता है एंटी, एंटी का मतलब होता है विरोधी, विरोधी। जैसे एंटीजन, एंटीजन का मतलब क्या होता है कि एंटी विरोधी को जनरेट करेगा ये एंटीजन, कि एक ऐसी चीज जो एंटीबॉडी को जनरेट करता है वो एंटीजन कहलाता होता है, ठीक है, एंटी का मतलब विरोधी, ओके, अगेंस्ट, या ए या एन लग जाए तो ए या एन, एनाटॉमी में अगर वर्ड यूज करेंगे तो उसका मतलब कमी, जैसे एन ईमिया यानी किसी चीज की कमी होगी, A N E M I A, ऐसा ही होता है, कमी होगी, एनीमिया किसी चीज की कमी हो जाना, एब्सेंस हो जाना, कमी हो जाना, ऐसे शो करता है। तो ये कुछ शब्द हैं जिनको आपको नोट कर लेना, जो आपके आगे एग्जाम में बहुत हेल्प करने वाले हैं आगे चल करके, ठीक है। छोटी छोटी बातों में एग्जाम में कॉमन सेंस लगाने के काम आए, सारी चीजें हम नहीं पढ़ सकते एक बार में ना, एनाटॉमी बहुत बड़ी है, सालों लग जाते हैं पढ़ने में, और हम जो है इसको एक से डेढ़ महीने में पूरा कंप्लीट करने वाले हैं, जिसमें हमें एग्जाम में कुछ भी पूछा जा सकता है, तो उस हिसाब से हमें इसको थोड़ा स्ट्रोंगली लेके चलना है, छोटी छोटी बेसिक्स को लेके चलना है। ए एन, ठीक है, लैक या एब्सेंस को कहते हैं, एनीमिया जैसे एंटी अगेंस्ट या एंटीकोएगुलेंट, कार्ड जो होता है हार्ट के लिए या कार्डियक, एंडो जो होता है इनसाइड जैसे एंडोसाइटोसिस या एंडोन्यूरियम, एक्सो जो होता है एक्सोसाइट्स या एक्सोक्राइन आउटसाइड के रूप में, हाइपर एक्सेस ज्यादा को बताते हैं हाइपरटेंशन जैसे, हाइपो कम को बताते हैं हाइपोटेंशन, माइक्रो जो होता है वो स्मॉल या टीनी माइक्रो ऑर्गेनिज्म, मेगा जो होता है बड़े को बताते होते हैं जैसे हिपेटोमेगाली, हिपेटोमेगाली में क्या बड़ा हो जाएगा, हिपेटोमेगाली में बताओ किस चीज की डिजीज है ये, ये हमारे कंधे की डिजीज है, शोल्डर की या एल्बो की, या लेग की, बताओ कहां की डिजीज है? हिपेटो। अभी मैंने बताया साक्षी कटारिया मैम, हिपेटो वर्ड हमारे लीवर के लिए है, तो ये ऑप्शन ही गलत है सर, क्लेमेबल क्वेश्चन हो गया ना, क्लेम करो इस क्वेश्चन को। तो क्या हो गया? हिपेटो लीवर के लिए, और लीवर मेगाली मतलब साइज में बिग हो जाना, साइज बड़ा हो जाएगा, ठीक है, जो जो मे बी कॉज हो सकता है, फैटी, फैट के कारण होता है, तो फैटी लीवर की कंडीशन हो सकती है, कुछ भी हो, बट हिपेटोमेगाली मतलब लीवर का साइज इंक्रीज हो गया, बड़ा हो गया। आइटिस का मतलब इन्फ्लेमेशन, जैसे अपेंडिसाइटिस, अपेंडिक्स में दर्द हो गया सर, अपेंडिक्स में इन्फ्लेमेशन हो गया। अपेंडिक्स शरीर में किस साइड में होती है, कुछ बता सकते हैं क्या? लेफ्ट में होती है, राइट में होती है? अपेंडिक्स, अपेंडिक्स लेफ्ट में होती है, राइट में होती है? सर अपेंडिक्स की बात करें तो राइट साइड में होती है, लोअर साइड में होती होती है, ठीक है। छोटी आंत और बड़ी आंत जब मिलती है तो वहां पर अपेंडिक्स होता होता है, तो उसमें इन्फ्लेमेशन होगी तो सर प्रॉब्लम होगी। अर्थराइटिस ज्वाइंट्स में होता है, अर्थ रूट ज्वाइंट्स के लिए। टैकी मतलब फास्ट हो जाना किसी चीज का, टैकीकार्डिया मतलब हार्ट बीट फास्ट हो जाना। ब्रेडी मतलब स्लो, यानी ब्रेडिकार्डिया यानी हार्ट का स्लो हो जाना। ये कुछ टर्म्स है, बेसिक नेम है। ओके, आगे है कैविटीज ऑफ बॉडी, शरीर की कैविटी। कैविटी शब्द क्या होता है? खाली जगह। कैविटी का मतलब है खाली जगह, ठीक है, खाली स्थान। हमारे शरीर में वैसे तो कोई खाली स्थान नहीं है, सब में कुछ ना कुछ है, कहीं कोई फ्लूइड है, कहीं कोई लिक्विड ब्लड तो तैर रहा है, कहीं पर सलाइवा है, कहीं पर हार्मोन है, कहीं पर कोई गैस है। अगर वो खाली, एक्चुअल में खाली स्थान नहीं है, बट खाली स्थान पहले था जिसके कारण उसमें कुछ आ गया। जैसे पेट है हमारा, ठीक है, उस पेट में अगर खाली स्थान हो तो उसके अंदर क्या क्या है? आंतें हैं हमारी, लीवर है, ऐसे ये कैविटी है पेट वाली, जिसको हम मोटे तौर पर नाम देते हैं एब्डोमिनल, ऐसे नाम देते हैं एब्डोमिनल, ठीक है, ऐसे ही एब्डोमिनल कैविटी नाम देते हैं। ऐसे ही हमारे सिर में, सिर में अगर मान लो हड्डियां हैं, ऊपर कवरिंग है, तो उसके अंदर अगर हम सारी चीजें निकाल दें तो वहां क्या है? दिमाग है हमारा, ब्रेन है, ब्रेन। तो ऊपर हमारे सिर वाली कैविटी है, तो हेड कैविटी बोल दें, जब नहीं पता तो हेड कैविटी कुछ भी बोल दो, पता होना चाहिए। हेड कैविटी को हेड कैविटी ना कह के क्या नाम देते हैं? क्रैनियल कैविटी बोलते हैं। अच्छा नाम क्या है? क्रैनियल कैविटी। एनाटॉमिकली नाम जो है जो क्रैनियल कैविटी है। सेम ऐसी हमारे रीढ़ की हड्डी है, वर्टिब्रल कॉलम होते हैं ऐसे, उसके अंदर एक पाइप होती है ऐसे, उस पाइप में क्या होती है? स्पाइन, सुषुम्ना बोलते हैं, सुषुम्ना, ठीक है, सुषुम्ना। तो उस स्पाइन को स्पाइनल कैविटी बोलते हैं, स्पाइनल कैविटी, ठीक है, अगर वो नए हो तो, नए हो तो, ठीक है। तो ऐसी छाती है, छाती वाले इस रीजन को हम थोरेसिक रीजन बोलते हैं, थोरेसिक, थोरेसिक। तो थोरेसिक छाती में से अगर हम फेफड़े निकाल दें, हार्ट निकाल दें, ठीक है, तो छाती के अंदर क्या है? खाली स्थान, तो थोरेसिक कैविटी। मैंने पहले कहा कि ये कभी निकलते नहीं है, इवन की मृत्यु हो जाती है डेड बॉडी की तो भी नहीं निकलते हैं, ठीक है। कब नहीं, किसी ने निकाले हैं कभी लंग्स मृत्यु के बाद में भी नहीं निकालते, बट हम इमेजिन करके चलते हैं कि यहां पर खाली जगह थी, जिस खाली जगह में लंग्स आ गए, हार्ट आ गया, या कुछ एक दो ऑर्गन एक्स्ट्रा और आ गए, इसोफेगस टाइप के, ठीक है। ये इमेजिनेशन होती है हमारी कैविटी। कैविटी तो कैविटी को स्टडी करने का तरीका थोड़ा सा अलग है। हम कैविटी को दो भागों में बांटते हैं, एक हमारी वेंट्रल कैविटी होती है, वेंट्रल, एक होती है डोर्सल।
अपने शरीर में इमेजिन करते चलना बहुत आसान हो जाएगी चीजें, बहुत ही आसान हो जाएगी। वेंट्रल का मतलब आगे की साइड, डोर्सल का मतलब पीछे की साइड, ठीक है, पीछे की साइड। आगे की साइड की बात करें तो हमारा पेट सीधा दिख रहा है और छाती दिख रही है। पेट को हम बोलते हैं एब्डोमिनल रीजन, एब्डोमिनल, तो एब्डोमिनल के हिसाब से कैविटी बोल देंगे, एब्डोमिनल कैविटी। छाती वाले रीजन को हम थोरेसिक बोलते हैं, थोरेसिक, ठीक है, कैविटी। ऐसे मोटे तौर पर हम दो बोल देते हैं ये, ठीक है। डोर्सल की बात करें, पीछे की बात करें तो पीछे क्या है, हमारी कमर, रीढ़ की हड्डी, रीढ़ की हड्डी, आ, मैं रीढ़ की हड्डी लिख देता हूं हिंदी में, जो हिंदी वाले विद्यार्थी उनको समझ में जल्दी आएगा। हड्डी, रीढ़ की हड्डी में क्या है, वर्टिब्रा है, और वर्टिब्रा में क्या है, एक्चुअल में स्पाइन आनी है, वहां पर सुषुम्ना आनी है, तो उसके नाम से स्पाइनल कैविटी है, ठीक है। और स्पाइनल कैविटी एक्चुअल में स्पाइन सुषुम्ना जो है वो क्या है, वो हमारा जो दिमाग है ना, सिर में ऊपर जो दिमाग है, जिसको सिर ने हमारे हेयर्स ने कवर किया हुआ है, उस दिमाग का पूंछ जो है निकल करके नीचे जाता है। पूंछ, दिमाग का बढ़ा हुआ हिस्सा, जैसे गाय भैंस होती है तो उनका पूंछ क्या है, अलग चीज थोड़ी है, वो गाय भैंस का बढ़ा हुआ रूप ही है, ठीक है। पीछे की साइड में खींचा चला जाता है, सेम ऐसे ब्रेन का एक भाग है वो खींचा चला जाता है। तो पीछे क्या हुआ, spine cavity, spinal cavity vertebral column के अंदर रहती होती है, ठीक है। ऐसे ही ये ब्रेन भी तो फिर पीछे में काउंट करें, अगर स्पाइन को हमने काउंट किया पीछे तो ब्रेन को भी पीछे में काउंट करते हैं। तो ब्रेन वाली कैविटी क्या बोलते हैं, क्रैनियल कैविटी, क्रैनियल कैविटी। तो आपकी मोटे तौर पर दो कैविटी हम काउंट करते होते हैं, आगे और पीछे दो कैविटी नाम दिया, वेंट्रल और डोर्सल। आगे की कैविटी को आप नाम देते हैं एब्डोमिनल कैविटी, थोरेसिक कैविटी दो। पीछे वाली कैविटी को भी आप दो नाम देंगे, एक को देंगे स्पाइनल कैविटी, एक को क्रैनियल कैविटी। यहां तक आशा करता हूं बात क्लियर है अपनी, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब थोड़ा सा हम पिक्चर के हिसाब से हम थोड़ा सा देखते हैं। ये रही पिक्चर आपके सामने, दो शब्द हमने यूज किए, डोर्सल कैविटी बोले तो पीछे वाली कैविटी, वेंट्रल कैविटी बोले तो आगे वाली, आगे का रिक्त स्थान, खाली स्थान, ठीक है, ओके। पीछे की कैविटी आपको दिख रही होगी, एक तो ये ब्रेन के लिए जगह छोड़ दी, ब्रेन के लिए, जिसका नाम हमने दिया पीछे क्रैनियल कैविटी, क्रैनियल कैविटी। एक ब्रेन का पूंछ जहां गया यानी spinal cord, spinal cavity, spine cavity, ये दो कैविटी होगी पीछे, ठीक है। आगे की साइड आपने नाम दिया है यहां पर कि आगे की साइड सर मुंह के अंदर तो देखो सारी कुछ आ गया, वैसे बक्कल कैविटी आदि मुंह के अंदर आ गया, वो हम बाद में काउंट करेंगे। मोटे तौर पर हमारी दो ही कैविटी है। क्या हुआ, छाती के बीच में, चेस्ट के, चेस्ट में कैविटी का क्या नाम देंगे sir, thoracic cavity, thoracic cavity, okay. पेट के अंदर वाली क्या नाम देंगे, एब्डोमिनल कैविटी, ठीक है, ओके, ये हमारे नाम हो जाएंगे सर। क्लियर है? दो आगे दो पीछे कैविटी। फिर पेट के जस्ट नीचे हमारा जनन अंग जहां होते हैं, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स जहां पर होते हैं, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स, उस एरिया को हम बोलते हैं पेल्विक रीजन, पेल्विक। तो पेल्विक क्षेत्र की कैविटी को हम नाम देते हैं पेल्विक कैविटी, ठीक है, पेल्विक कैविटी, ऐसे नाम दे देते हैं हम, है ना, अलग अलग नाम दे देते हैं, ऐसे नाम वर्गीकृत कर लेते हैं। तो अब थोड़ा सा पढ़े, इस चीज को पढ़ते हैं हम, जो मैंने समझाया है उसी चीज को हम पढ़ रहे हैं, कुछ नया नहीं देख रहे हैं। दिव्या मलिक मैम, जो हमने समझा है उसी को हम फिर से पढ़ रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं, बस पिक्चर कोई। तो body cavity, the major cavities of human body are the spaces left over when the internal organs are removed. अगर शरीर के अंदर के हम अंगों को हटा दें तो जो खाली स्थान बचेगा उसी को हम कैविटी के नाम से जानते होते हैं। सिंपल। ओके, हिंदी में भी लिखा हो, हिंदी में पढ़ना चाहे वो हिंदी में पढ़ लें। रंजना शर्मा मैम, आपको उत्तर देना है, शांति से नहीं बैठना है क्लास में, ठीक है, बहुत साल हो गए आपको बैठे हुए शांति से, अब उत्तर दीजिए कृपया। There are two main cavities, दो कैविटी है, एक तो पीछे वाली डोर्सल, एक आगे वाली वेंट्रल। वेंट्रल पेट के हिसाब से जानी जाती है उधर की, डोर्सल पीछे पृष्ठ वाली, ठीक है, पीछे की साइड। डोर्सल कैविटी में क्या क्या आएगा? क्रैनियल कैविटी आएगा, दिमाग जहां पर है, और, और वर्टिब्रल कैविटी या फिर स्पाइनल कैविटी जिसमें सुषुम्ना है। वेंट्रल कैविटी यानी पेट वाली कैविटी में छाती की साइड आ गई, ठीक है, छाती आ गई, और छाती के नीचे अगर देखें तो पेट आ गया, और पेट से ही जस्ट जुड़ा हुआ है पेल्विक रीजन, तो इन दोनों को मिला करके हम क्या बोलते हैं? Abdomino pelvic cavity, abdominal plus pelvic, दोनों को मिला के एब्डोमिनो पेल्विक कैविटी बोल देते होते हैं, ठीक है, एक नाम देते हैं। ये जैसे यहां लिखा हुआ है, ये फिर से देख लीजिए, यहां पर मैं नाम लिखता हूं एक और ये दो, एक और दो तो क्या होगी आपकी डोर्सल कैविटी। दो का नाम है आपका क्या सर? वर्टिब्रल कॉलम या स्पाइनल, वर्टिब्रल कैविटी या स्पाइनल कैविटी। एक का नाम है आपका क्रैनियल कैविटी, ठीक है, ब्रेन के लिए। आगे यहां पर ये तीन और ये चार और ये पांच, तीन का नाम है थोरेसिक कैविटी, चार का नाम है एब्डोमिनल कैविटी और पांच का नाम है पेल्विक कैविटी। चार प्लस पांच को इकट्ठा जोड़ के लिखते हैं तो क्या लिखा जाता है? एब्डोमिनो, एब्डोमिनो, एब्डोमिनो पेल्विक कैविटी। अच्छा, इकट्ठा जोड़ के देखा जाता है तो, है ना, एब्डोमिनो पेल्विक, ठीक है, नाम क्लियर हो जाएगा। कौन सा अंग कहां पर आएगा आपसे ये पूछ लिया जाए, सपोज करो चलते चलते एग्जामिनर पूछ ले कि एब्डोमिनल कैविटी कंसिस्ट ऑफ, है ना, एब्डोमिनल कैविटी में क्या क्या होगा, तो इंटेस्टाइन मिलेंगी, ठीक है, प्लस में लीवर आपका यही मिलेगा, स्प्लीन यहां पर मिलेगा, ठीक है, मेजर ऑर्गन। और क्या मिल जाएगा बड़ा ऑर्गन के रूप में? स्प्लीन मिल गया, पेनक्रियाज यही मिलने वाला है, पेनक्रियाज, ठीक है, ये मेजर ऑर्गन और गोल ब्लैडर, ठीक है, यही मिलेगा, लीवर से जुड़ा रहता है जो, ठीक है, ये अंग यहां मिलेंगे। अब इतनी एनाटॉमी अभी किसी को अभी भी नहीं पता इतना, ठीक है, कोई बात नहीं, धीरे धीरे पता लग जाएगा। पूरी एनाटॉमी होने के बाद में आपका क्वेश्चन नहीं बचा। शुरुआत में आपके ढेरों क्वेश्चन बन सकते हैं एकदम से जिसने बिल्कुल नहीं पढ़ रखी है। लास्ट में आपकी एनाटॉमी जब खत्म होगी या मिड में आपको एहसास हो जाएगा कि सारी चीजें आपको समझ में आ गई हैं, ठीक है, तब तक के लिए थोड़ा धैर्य बना के रखना, बस इतनी सी आपसे निवेदन है। ओके, तो ये कैविटी होगी खाली स्थान। सेम ऐसी आपसे बात की जाए छाती वाली कैविटी जो थोरेसिक कैविटी है, थोरेसिक कैविटी में बताओ क्या क्या मिलेगा, ठीक है। थोरेसिक कैविटी में आपकी एक तो छाती यानी लंग्स मिलेंगे, लंग्स, ब्रोंकाई जो पाइप्स होती है, ठीक है, लंग्स के अंदर जाती है, वो भी यहीं मिलने वाली है। ट्रैकिया आपको यहीं इधर ही मिलने वाला है, ट्रैकिया, ठीक है। हार्ट आपको इसी में मिलने वाला थोरेसिक के अंदर ही, ठीक है, कहीं रखा हुआ हार्ट कहीं पर भी, ठीक है, ये सारी चीजें इसी में मिलने वाली है, इसी कैविटी में, ठीक है, हार्ट आदि। ओके, पीछे स्पाइनल कैविटी में स्पाइन, स्पाइनल कॉर्ड यानी सुषुम्ना मिलेगी। क्रैनियल कैविटी में अकेला ब्रेन मिलने वाला, ब्रेन के दो चार भागों के नाम पूछ लेगा डेप्थ में जाकर के, वो हम नर्वस सिस्टम में नाम देख लेंगे उनके अच्छे से, ठीक है। ओके सर, ये नाम हमें देखने को मिलेगा। पेल्विक कैविटी की बात करें, पेल्विक में, तो पेल्विक में क्या क्या मिलेगा? पेल्विक में आपको जेनाइटल ऑर्गन्स मिलेंगे सारे के सारे, जेनाइटल ऑर्गन्स, ठीक है, जैसे एनएस वाला हिस्सा जो है इसी में आ जाएगा, पेल्विक कैविटी में आ जाएगा, ठीक है, एनएस को भी इसी में ले लेते होते हैं, और आ, मेल और फीमेल्स के जेनिटल ऑर्गन्स ले लेते होते हैं, ये प्रोस्टेट ग्लैंड आदि सारी इसी चीज में आ जाएंगे पेल्विक पेल्विक कैविटी में, ठीक है। ओके सर, तो आगे हम पढ़ते हैं, डोर्सल कैविटी को स्टडी कर रहे हैं। जो हमने पिक्चर को समझा उसी पिक्चर को लक्ष्मी पटेल में हम वर्ड टू वर्ड पढ़ रहे हैं, कुछ नया नहीं कर रहे हैं, ध्यान रखना। डोर्सल बॉडी कैविटी पीछे वाली, क्या क्या नाम बताया हमने? एक होता है उसमें क्रैनियल कैविटी, एक होता है स्पाइनल कैविटी, दो चीजें, दो चीजों से मिलकर बनती है। क्रैनियल कैविटी में ब्रेन रहता है, ब्रेन जगह घेर के रखता है, जिसको कौन कवर करके रखता है? स्कल बोन, जो हमारे खोपड़ी की हड्डियां हैं वो ब्रेन को घेर के रखती है ताकि ब्रेन को नुकसान ना पहुंचे, ठीक है। वर्टिब्रल कॉलम जो होता है, रीढ़ की हड्डी के मन के जो है वो किसको सिक्योर करते हैं? हमारी स्पाइन को, सुषुम्ना को, ठीक है। स्पाइनल कॉर्ड जो होती है उसके अंदर रहती है वर्टिब्रल कॉलम को, और उसको संभाल के रखा जाता है वर्टिब्रल कॉलम के द्वारा। The spinal cavity is continuous with the cranial cavity. Spinal cavity जो होती है यानी रीढ़ की हड्डी वाली खाली जगह होती होती है, वो क्रेनियम के जस्ट साथ में जुड़ी हुई है कैविटी के साथ में, मतलब ब्रेन की ऐसे समझ लो कि ब्रेन की ऐसे खाली जगह थी, ठीक है, ऊपर, और उसी से नीचे की तरफ चला गया, ठीक है। तो ये एक ऊपर क्रेनियम है, दो नीचे स्पाइन है, एक और दो कंटिन्यूअस है, ऐसा नहीं कि कट लगा हुआ बीच में, बीच में कट नहीं है, ध्यान रखना, बीच में कोई गैप नहीं है, कंटिन्यू है ये, कंटिन्यू, ये बात है यहां पर, ठीक है। तो continuous with cranial cavity, continue रहती होती है, ठीक है। ओके सर, डन है।
वेंट्रल बॉडी कैविटी की बात करें, आगे वाली पेट की साइड में, तो पेट की साइड में आगे क्या है, थोरेसिक, छाती होती है, थोरेसिक ओवरऑल छाती का नाम है। थोरेसिक कैविटी में अलग अलग नाम है, एक तो वो है जहां पर लंग्स आ जाएंगे, लंग्स, लंग्स कैविटी, नाम नहीं पता तो लंग की कैविटी, सीधा लंग कैविटी कह दो, जब तक नाम नहीं पता है, जब नाम पता लग जाए तो क्लियर हो जाना चाहिए। लंग, एक हार्ट की कैविटी है, हार्ट भी आ रहा है इसी लंग्स के पास में, हार्ट आ रहा है, ठीक है, ओके। एक ऊपर यहां पर जगह है जहां से ट्रैकिया आपका गुजर रहा है, नीचे ट्रैकिया जा रहा है, और यहीं से आपका फूड पाइप जिसको हम ईसोफेगस बोलते होते हैं, ठीक है, वो भी गुजर रहा है यहीं से, ठीक है, वो भी जगह होती होती है, उनकी भी कैविटी है, ठीक है। और नीचे डायफ्राम होता है, ये इस तरीके से घुमा हुआ। डायफ्राम क्या करता है, हमारे ऊपर छाती वाले भाग को और पेट वाले भाग को अलग अलग भागों में बांट देता है, अलग अलग भागों में। तो लंग्स कैसे होते हैं, लगभग इस प्रकार से हमारे लंग्स होते हैं, ठीक है। ये हमारी ट्रैकिया ऐसे बढ़ जाता होता है, और एक तो इधर लंग्स होता है, एक इस प्रकार से ऐसे लंग्स होता है, दूसरे वाला छोटा ऐसा अंदर धसा होता है। यहां पर हमारा जो है इस प्रकार से करके हार्ट यहां पर लगा होता है, हार्ट। तो थोरेसिक कैविटी में क्या क्या आया, थोरेसिक कैविटी के अंदर कुछ चीजें होती है कैविटी में। एक कैविटी तो लंग्स के लिए है, लंग्स कैविटी, ठीक है। लंग्स कैविटी का क्या नाम देंगे, और एक कैविटी किसके नाम से है, हार्ट के नाम से, हार्ट कैविटी, ठीक है। अब इनका नाम देंगे, लंग्स वाली कैविटी का नाम बताओ जल्दी से, क्या होगा, लंग्स की कैविटी का क्या नाम देंगे, लंग्स की कैविटी का नाम, लंग्स जिसमें पाया जाएगा उसको हम प्लूरा, प्लूरा वर्ड लीवर के लिए, सॉरी लंग्स के लिए यूज होगा हमेशा, याद रखना रेस्पिरेशन में, प्लूरल कैविटी, लंग्स वाली, लंग्स। अब लंग्स कैविटी वर्ड खत्म हो गया अपना, लंग्स जहां पाए जा रहे हैं उस खाली जगह को बोलेंगे प्लूरा कैविटी, प्लूरा झिल्ली होती है उसके अंदर लेवर लंग्स कवर रहते होते हैं, ठीक है। एक फिर होता है यहां पर बीच में, ये देखो सारा का सारा मैं हाईलाइट करता हूं इसको, ये यहां से खाली जगह है इधर, ये खाली जगह है, ये पूरी की पूरी ये खाली जगह थी किसी टाइम पर, ठीक है, पूरी जगह खाली। इस पूरी जगह खाली को ये मिड में है, मिड में है तो इस मिड, मिड को हम क्या बोलते हैं, मीडियास्टाइनम कैविटी बोलते हैं इसको, ठीक है, मीडियास्टाइनम कैविटी पूरी पूरी खाली थी। इस मीडियास्टाइनम के अंदर भी एक जगह हार्ट ने ले ली, एक्चुअली में क्या था, मीडियास्टाइनम, ठीक है, ओके। इस मीडियास्टाइनम के अंदर हार्ट ने जगह ले ली और बाकी की जगह फिर खाली रह गई। तो हार्ट ने जो जगह ली, हार्ट के लिए रूट वर्ड कार्डियक, तो कार्डियक कैविटी होगी, कार्डियक कैविटी, हार्ट कैविटी नहीं कहेंगे अब हम, अब हम नाम क्या देंगे, अच्छा नाम कार्डियक कैविटी, ठीक है। मीडियास्टाइनल जो है वो अपनी सारी की सारी छाती के बीचों बीच वाली, मीडियास्टाइनम में क्या गुजरेगा, हमारी ट्रैकिया हो गई, मीडियास्टाइनम में ट्रैकिया और ईसोफेगस, ये हमारी मीडियास्टाइनम में से होकर के गुजरेगी, ठीक है, ओके सर डन।
तो ये हमारे नाम अब हम देखते हैं। देखो तो थोरेसिक कैविटी ऊपर है, नीचे एब्डोमिनो पेल्विक कैविटी है। थोरेसिक और एब्डोमिनो पेल्विक को अलग करने वाली मसल का क्या नाम है? डायाफ्राम। डायाफ्राम दोनों को अलग करती है। मीडियास्टाइनम आपकी छाती के बीचों बीच वाला हिस्सा है, देखो बीचों बीच वाला है, ये सारा सारा मीडियास्टाइनम है, बीच का हिस्सा, ठीक है, जिसमें आपके दोनों लंग्स के बीच में है। इसमें हृदय भी आ गया, हार्ट भी आ गया, और आपकी जो ट्रैकिया ऊपर से आई वो भी आ गई, और फूड पाइप जो आ रही थी भोजन लेकर के वो भी आ गई, सारी पाइप इसमें से गुजरती है मीडियास्टाइनम में, ठीक है। तो मीडियास्टाइनम में अब देखो क्या क्या कैविटी देंगे। मीडियास्टाइनम के अंदर आपके मीडियास्टाइनम तो है ही है, साथ में हार्ट की भी कैविटी, हार्ट भी इसी में आएगा, ठीक है। हार्ट की कैविटी का नाम अलग से हम दे देंगे कार्डियक कैविटी, आगे जाकर वो भी अलग हो जाएगी, ठीक है। तो पढ़ते हैं अब इसको हम स्टडी करते हैं। वेंट्रल कैविटी मतलब आगे वाली साइड, ठीक है, जिसमें हमारा मेनली थोरेसिक कैविटी है और एब्डोमिनल कैविटी है, ठीक है, और उसके साथ में पेल्विक भी है, जेनाइटल ऑर्गन्स वाला। थोरेसिक कैविटी वो है जिसमें क्या होता है, आगे वाले साइड के ventral internal organ superior to diaphragm, diaphragm से ऊपर ऊपर वाले अंग होते हैं, डायाफ्राम से नीचे वाले अंग नहीं। सुपीरियर का मतलब अभी हमने पीछे समझ के आए हैं टर्म को, ऊपर, तो डायाफ्राम से जस्ट ऊपर वाले अंग कौन से हैं, जो भी है वो सारे थोरेसिक कैविटी में मान लेते हैं, जिसमें प्लूरल cavity, pleural cavity मतलब लंग्स जहां पर आएंगे, ठीक है, तो लंग्स राइट और लेफ्ट लंग प्लूरल कैविटी में रहेंगे। मीडियास्टाइनम क्या है, वो स्पेस जो लंग्स के बीच में है, प्लूरल कैविटी की लेफ्ट प्लूरल कैविटी और राइट प्लूरल कैविटी दोनों में लंग्स आ गए, उन दोनों के बीच में जगह बच गई, उसको हम मीडियास्टाइनम बोलते हैं। मीडियास्टाइनम के जस्ट बीचों बीच नीचे आकर के पेरिकार्डियल कैविटी है जो हार्ट को जगह देगी, ठीक है, जिसके अंदर हार्ट आएगा, ठीक है, heart occupied by heart, heart आएगा, हृदय आएगा, ओके। तो ये जैसे हमारे लंग्स हैं, लंग्स की कैविटी का नाम हमने क्या दिया, प्लूरल कैविटी। एक राइट लंग के लिए हो गया, एक लेफ्ट लंग के लिए, प्लूरल झिल्ली, ठीक, कैविटी। तो प्लूरा याद रखेंगे, प्लूरा किसके लिए हो गया, लंग्स का कवरिंग हो गया, लंग्स की कवरिंग, कवरिंग। अगर किसी दिन एक रोग देखने को मिला प्लूरोसी, ठीक है, प्लूरोसी, ऐसा कुछ करिए, प्लूरोसी, ये शब्द मिला प्लूरोसी, तो उसमें समझ लेना कि प्लूरा ये जो लंग्स की कैविटी है ये खराब हो गई, ये जो झिल्ली थी ये खराब हो गई, इसमें फ्लूइड इंक्रीज होता है, फ्लूइड, प्लूरल फ्लूइड होता है एक, ठीक है, वो फ्लूइड इंक्रीज हो जाता है, जिसके कारण हम एक लोकल लैंग्वेज में वर्ड यूज करते हैं कि जी जो लंग्स में पानी भर गया है ना, फेफड़ों में पानी भर गया। फेफड़ों के अंदर कभी पानी नहीं भरता, लंग्स में नहीं भरता, जस्ट ये फ्लूइड जो होता है वो स्वेल कर जाता है किसी कारणवश, ठीक है, कोई इन्फ्लेमेशन के कारण, ऑटोइम्यून डिजीज के कारण, या कोई चोट लग जाती है, या कुछ खान पीना अच्छा, खाना पीना अच्छा नहीं है, या फिजिकल इनएक्टिविटी, सो कोज हो सकते हैं, है ना, ज्यादा कोई भी चीज हो सकती है जिसके कारण ये हो गया। तो उस टाइम हम कहते हैं लंग्स में पानी भर गया। हालांकि छाती मतलब लंग्स के अंदर कभी पानी नहीं भरता है, वो जस्ट प्लूरा जो होता है वो स्वेल कर जाता है, बस उसी को हम बोलते हैं लंग्स में पानी भरना। ओके, तो इसके बीचों बीच वाली कैविटी को क्या बोल देंगे? मीडियास्टाइनम। मीडियास्टाइनम, मीडियास्टाइनम के जस्ट बीचों बीच नीचे की साइड में, डाउन साइड में क्या देंगे? हार्ट की कैविटी यानी कार्डियक कैविटी, ठीक है। ये नामकरण हो जाएंगे हमारे। ओके, तो थोड़ा फिर से हम समझते हैं यहाँ सारी कैविटी। लंग्स की कैविटी को हमने क्या दिया? थोरेसिक कैविटी में देखो नाम क्या क्या कैविटी और जुड़ गई, थोरेसिक के अंदर और क्या क्या जुड़ गई। थोरेसिक कैविटी, उसके अंदर हमने प्लूरल कैविटी को वर्ड्स को हम समझा, प्लूरल कैविटी और मीडियास्टाइनम और कार्डियक कैविटी, ठीक है, ये तीन। ओके, और नीचे जो है एब्डोमिनल कैविटी, ठीक है, एब्डोमिनल नीचे की साइड में होगी। थोरेसिक के अंदर प्लूरा, मीडियास्टाइनम, कार्डियक, ये तीन आई। कौन सी में क्या है वो चीज आप समझ गए होंगे। कार्डियक कैविटी में ईसोफेगस नहीं होगा, कार्डियक के अंदर जस्ट कार्डियक, पेरिकार्डियल कैविटी में जस्ट कार्डियक हार्ट ही होगा। मीडियास्टाइनम में आपकी ट्रैकिया हो सकती है, ईसोफेगस होता है। प्लूरा कैविटी में केवल लंग्स होंगे, ठीक है, ये नाम याद रखना। ओके, तो वेंट्रल कैविटीज की अगर हम बात करें अच्छे से तो एब्डोमिनो पेल्विक कैविटी, थोरेसिक कैविटी को हमने स्टडी कर लिया, एब्डोमिनो पेट वाली, पेट के अंदर क्या होगा, एक तो एब्डोमिनो पेल्विक एब्डोमिनल कैविटी आ जाएगी जिसके अंदर आपके इंटेस्टाइन आदि होंगे, ठीक है, आगे वाले अंग जो डायफ्राम से नीचे होंगे, और सुपीरियर टू पेल्विक कैविटी मतलब पेल्विक जनन अंग वाली जो जगह है खाली स्थान, उससे सुपीरियर ऊपर होंगे, डायफ्राम से इंफीरियर है और सुपीरियर टू पेल्विक कैविटी है। डेफिनेशन समझ में आ रही है, ये लैंग्वेज बनाता है एग्जामिनर ऐसी। पेल्विक कैविटी की बात करें तो पेल्विक कैविटी कहाँ है, जो हमारी एब्डोमिनल कैविटी है उससे जस्ट थोड़ा सा नीचे है, ठीक है, inferior to the abdominal cavity and cradled by the pelvis, और पेल्विस जो होता है उसका ढक करके रखता है उस कैविटी को, मतलब कवरिंग करके रखता है पेल्विस। तो ये सारी कैविटीज होगी in short. Back side dorsal बोलते हैं, डोर्सल या पोस्टीरियर, ठीक है, कंफ्यूजन नहीं होना है, पैसे पीछे पैसे पोस्टीरियर, एंटीरियर बोले तो आगे और वेंट्रल बोले तो डोर्सल का उल्टा हो गया, वेंट्रल आगे, ठीक है। ओके, पीछे की साइड को हम क्रैनियल कैविटी बोलते हैं या स्पाइनल कैविटी बोलते हैं, एक और दो, ठीक है। आगे की साइड को हम थोरेसिक कैविटी बोलते हैं या एब्डोमिनल एब्डोमिनो पेल्विक कैविटी बोलते हैं। इसके अंदर अगर हम और सब पार्ट जोड़ें तो एब्डोमिनल कैविटी पेट वाली हो गई, पेल्विक कैविटी जनन अंगों वाली हो गई, ठीक है। इन सबको मिलाकर के आगे कैविटी, थोरेसिक कैविटी में क्या क्या जुड़ेंगे, प्लूरा कैविटी, ठीक है, और मीडियास्टाइनम और पेरिकार्डियल, ठीक है, ये कैविटी जुड़ गई। कोई जगह की दिक्कत? अब आपसे कोई शब्द पूछे, बताओ जी हार्ट किस कैविटी में लाई करेगा, ऑप्शन में आपको थोरेसिक कैविटी और एब्डोमिनल कैविटी, क्रेनियल और स्पाइनल, ये चार ही नाम है, तो आपका उत्तर होगा जैसे है ना, हार्ट किसमें लाई करेगा, हार्ट कहां है, है? कहां है, ओके, तो ऑप्शन में आपको A cranial cavity, B spinal cavity, C thoracic cavity और डी में एब्डोमिनो पेल्विक कैविटी, ये है। तो आपका उत्तर सिंपल सी बात है, आप उस टाइम ऑप्शन चूज करेंगे थोरेसिक कैविटी उस टाइम, अगर ऐसा ऑप्शन होगा। अगर सपोज करो आपको option A cranial, B spinal, C thoracic cavity, D abdominopelvic और ई ऑप्शन और दे रखा है जिसमें क्या दे रखा है, pericardial cavity, pericardial cavity, pericardial नहीं मीडियास्टाइनम बोलते हैं, मीडियास्टाइनम, ठीक है, मीडियास्टाइनम, ठीक है, और एफ एक और बनाते हैं पेरिकार्डियल, पेरिकार्डियल, ठीक है। तो अब A B C D E F इनमें से बेस्ट आंसर कौन सा होगा, हार्ट कहां है? अब मोमिता मलाशा मैम, अब कहां पर है? अब हमारा उत्तर देखो ऑप्शन सेम है, ऑप्शन ही डिसाइड करेंगे हमारे, हमें प्रश्न का राइट उत्तर क्या देना है। आपने क्या पढ़ रखा है डजंट मैटर, कुछ फायदा नहीं है, कुछ फर्क नहीं पड़ता उसका। वहां जाके ना अटक मत जाना कि हमने तो ऐसा पढ़ा तो ये क्वेश्चन तो घुमा हुआ है। क्वेश्चन डेफिनेटली घूमेगा, ऑप्शन को देख करके ही आप डिसाइड करेंगे कि आपके प्रश्न का आपको उत्तर क्या देना है, ठीक है। ऑप्शन किस दिशा में जा रहे हैं वैसे ही आपको घूम जाना है, ठीक है, बिना पेंदे का लोटा बन के जाना है आपको पूरी तरह से। तो पेरिकार्डियल कैविटी, ठीक है, पेरिकार्डियल कैविटी ही एक्चुअल में हार्ट का स्थान है। हालांकि मोटे तौर पर थोरेसिक कैविटी भी है, उससे भी मोटे तौर पर आप वेंट्रल कैविटी कह सकते हैं, ठीक है, उससे मोटे तौर पर हार्ट कहां होता है, वेंट्रल कैविटी का हिस्सा है, ठीक है, ऐसे आप कर सकते हैं। साक्षी कटारिया मैम, तो अब यहां पर हमारा क्या हो जाएगा, जो ऑप्शन है एफ, तो पेरिकार्डियल एक्टिविटी ज्यादा हो जाएगी, उससे थोड़ा पीछे जाए मीडियास्टाइनम, उससे थोड़ा पीछे जाए तो थोरेसिक कैविटी, उससे पीछे जाए तो वेंट्रल कैविटी, ठीक है, ऐसे ऑप्शन आपका हो सकता है, ठीक है। Sakshi Kataria ma'am, pericardial cavity F आपका राइट हो जाएगा अभी के लिए, डन है सर। आगे थोड़ा सा पिक्चर के थ्रू ही समझ रहे हैं, पिक्चर अलग अलग है, बस आपको थोड़ा क्लियर हो जाए जिनको बिल्कुल समझ आया। डोर्सल बॉडी कैविटी, पीछे की side cranial spinal cord, ventral body cavity, आगे प्लूरल कैविटी होगी, थोरेसिक कैविटी का हिस्सा पेरिकार्डियल कैविटी होगी, एब्डोमिनल हो गया, पेल्विक हो गया, अलग अलग नाम से, ठीक है, ये नाम हो गई, कैविटीज अलग अलग हो गई। माउथ के अंदर की अगर हम बात करें, माउथ के अंदर कैविटी होगी, ठीक है, वो अलग अलग ऑर्गन्स की आ जाएगी। फिर माउथ की बक्कल कैविटी जानते हैं, वैसे यहां नाम नहीं है, ठीक है, वेंट्रल डोर्सल में बक्कल कैविटी, ठीक है, ये माउथ के लिए होता है, जहां पर माउथ में क्या क्या होता है, दांत होता है, टीथ होते हैं और टंग होती है, T O U N G U E, tongue, वो अलग आ जाते हैं, वो एक्चुअल में डोर्सल कैविटी का हिस्सा बन जाता है आप सारा सारा, ठीक है। आगे सर, तो अब देखो यहां पर बॉडी की कैविटीज, पूरा चार्ट बना हुआ है। बॉडी कैविटीज, डोर्सल होती है पीछे, वेंट्रल होता है आगे, कैविटी फ्रंट में और बैक में, नाम दिया हुआ है सारा का सारा। यहां पर एक एक शब्द आप देख सकते हैं, जो आपने समझ लिया वही चीजें हैं, अलग कुछ भी नहीं है। स्पाइनल कैविटी में स्पाइनल कॉर्ड होगी, क्रैनियल कैविटी में ब्रेन होगा, ठीक, डन सर। वेंट्रल की बात करें तो वेंट्रल में यानी आगे थोरेसिक छाती होगी और एब्डोमिनो पेल्विक होगा। छाती के अंदर मीडियास्टाइनम होगा और प्लूरल कैविटी, प्लूरल कैविटी में लंग्स होंगे आपके, मीडियास्टाइनम में ट्रैकिया होगा, इसोफेगस होगा। पेरिकार्डियल कैविटी में हार्ट होगा और महाधमनी जो हार्ट से जुड़ी होगी ना, जो ब्लड वेसल्स होती है बड़ी बड़ी, जैसे ओरोटा होती है या वेना कावा होती है, वो ग्रेट वेसल्स, बड़ी बड़ी वेसल्स जो है ब्लड वेसल्स, वो जुड़ी होंगी पेरिकार्डियल कैविटी से। एब्डोमिनल कैविटी से जोड़े तो एब्डोमिनल कैविटी में लीवर मिलेगा, स्टमक मिलेगा, पेनक्रियास मिलेगा, इंटेस्टाइन मिलेगी, गोल ब्लैडर आदि सब। पेल्विक में जोड़े तो पेल्विक कैविटी में क्या मिलेगा, पेल्विक नीचे वाली है ना, उसमें यूरिनरी ब्लैडर, यूरिन स्टोर करने वाला, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स, ये सारे पेल्विक में मिलेंगे। एक एक अंग कौन कौन सी जगह पर है वो सारा क्लियर हो गया ना पूनम सिंह मैम, कोई दिक्कत हुई क्या? सारे क्लियर हो गए। थोड़ा सा मैं एक बार और दर्शाऊं, थोरेसिक कैविटी में किसी को दिक्कत है तो थोरेसिक कैविटी, थोरेसिक कैविटी एक अम्ब्रेला है, उस अम्ब्रेला में मेन दो भाग कर सकते हैं या तीन कर लो आप, दो भाग करें तो एक तो हो गया प्लूरल कैविटी जो कि राइट एंड लेफ्ट दो नाम से है, ठीक है, एक आप मीडियास्टाइनम बोल सकते हैं, ठीक है, कैविटी। मीडियास्टाइनम के अंतर्गत ही एक उसका सब पार्ट है क्या, पेरिकार्डियल कैविटी, पेरिकार्डियल कैविटी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है यहां पर डॉक्टर पूनम सिंह मैम, कोई दिक्कत नहीं है सर, ओके डन। ये आपकी बॉडी की सारी कैविटीज हमने चेक कर ली है, बॉडी कैविटी। अब जो है हमारा बॉडी का देखो अंग होता है, ऐसे माउथ होता है किसी व्यक्ति का, ये माउथ है, ठीक है, गर्दन है नीचे, गर्दन से नीचे हम उसका ऐसे शोल्डर आ जाते हैं, ठीक है, शोल्डर से उसके दो हाथ निकल गए साइडों में, ठीक है, ओके। उसका बाकी का एरिया जो होता है यहां तक स्टमक को हम ऐसे काउंट करते होते हैं, ठीक है, स्टमक तक, ओके, नीचे दो टांगे चलेगी उसकी, ठीक है। अब ये जो स्टमक वाला हिस्सा है ना, इसको हम इतने हिस्से को, इतने हिस्से को, बाकी हिस्सा नहीं, केवल स्टमक वाला, इसको हम चार भागों में डिवाइड कर देते हैं, इसको सेंटर मान करके, बीच में से अगर हम सेंटर लाइन गुजारते हैं ऐसे, ठीक है, पूरे स्टमक के लगभग, तो ऐसे चार लाइनें, चार हिस्से बन जाते हैं ऐसे हमारे।
एक ऐसे चार, एक दो तीन चार, ठीक है, ऐसे चार हिस्से। अब आपका हार्ट मुझे बताओ किस साइड होता है, लेफ्ट में होता है राइट में होता है, ठीक है। मैं हार्ट को इधर बना रहा हूं। अब आप अंगों को जगह समझ गए, अंग समझ गए अपने अपने शरीर में, यानी कि ये आपकी लेफ्ट साइड है इस पिक्चर के अनुसार, इस पिक्चर के अनुसार ये लेफ्ट साइड है। अगर आप स्क्रीन पर ऐसे खड़े हो तो इधर ही आपका लेफ्ट साइड होना चाहिए, अगर सामने की तरफ इसका मुंह है तो आईज आपकी साइड में तो, ठीक है, ओके, ठीक, डन सर। अब जो है ये इसकी राइट साइड है। चार चीजों को हम क्या बोलते हैं, कभी शराब पी है क्या किसी ने? <laughs> नाम तो सुना होगा अशोक जी, है ना, वो क्वार्टर, क्वार्टर है ना, क्वार्टर, क्वार्टर है ना, क्वार्टर, क्वार्टर बोलते हैं ना फोर्थ हिस्से को। वो लोग शराबी लोग है ना, अनपढ़ कितना भी हो उसको क्वार्टर कहना आता है, ठीक है। पौवा बोल देते हैं ना जिसको हम चौथा हिस्सा, फोर्थ, वन फोर्थ, ठीक है, उसको क्वार्टर बोलते हैं वो लोग, ठीक है। तो क्वाड्रेंट है ना, यहां पर क्या आया, क्वाड्रेंट शब्द आया था, क्वाड्रेंट। ये फर्स्ट क्वाड्रेंट बोलेंगे इसको, फर्स्ट क्वाड्रेंट, क्वाड्रेंट बॉडी के हिस्से को बांटने का तरीका। ये सेकंड क्वाड्रेंट हो गया, सेकंड क्वाड्रेंट, ठीक है। ये अपना थर्ड बोल देंगे, फोर्थ बोल देंगे। गिनती जरूरी नहीं है कि थर्ड इसी को बोलेंगे, फोर्थ इसी को बोलेंगे, वो जस्ट मैंने लिख के बता दिया आपको कि क्वाड्रेंट बोलते हैं, ठीक है। अब क्वाड्रेंट का एक्चुअल नाम क्या होता है, देखो जो एक नंबर मैंने जहां लिखा है उसको अगर हमें आपको बोलना है तो आप पहला या दूसरा क्वाड्रेंट नहीं बोलेंगे, किसी के लिए कुछ भी हो सकता है क्वाड्रेंट, पहला दूसरा, ठीक है। तो हिमांशु गिल जी जब हम इसको बोलेंगे पहले, पहले वाले, पहले वाला कहां है, राइट साइड में, और राइट का ऊपर है, ऊपर साइड है, राइट अपर क्वाड्रेंट, ऐसे ही हम इसका नाम देंगे, ठीक है, क्वाड्रेंट। तो चार अपने क्या हो गए, चौथाई हो, चार हिस्से हो जाते हो इसके, है ना, क्वाड्रेंट के रूप में हम जानते हो इसको। चतुर्भुज बोल, चतुर क्या बोलेंगे इसको हिंदी में, चतुर्भुज बोल देंगे या जो भी आप बोलते हैं, ठीक है, चकोर, इंग्लिश में क्वाड्रेंट राइट वर्ड है इसके लिए, ठीक है। तो राइट अपर क्वाड्रेंट। अब मुझे चार नंबर है, इसका नाम बना के दिखाओ, चार नंबर का नाम बनाओ। डॉक्टर साक्षी कटारिया मैम, आप तक आवाज क्यों नहीं जाती मेरी? चार नंबर जो है उसका नाम लिखो, क्या नाम लिखोगे आप? फोर नंबर का नाम लिख के बताओ, क्या उसकी लोकेशन को नाम क्या बोलेंगे? अगर आप एक सर्जन है, एक डॉक्टर है, हॉस्पिटल में है, किसी को बताना है कि इसको बीमारी है, कौन सी क्वाड्रेंट में बीमारी है, बताओ। फोर्थ नंबर का नाम बताओ जल्दी से, क्या होगा? आप बोलेंगे इसका पूरा नाम क्या होगा? लेफ्ट क्वाड्रेंट तो दूसरा भी है, रेनू आंटी मैम, लेफ्ट तो दूसरा भी है, आप बोलेंगे L L Q in short, या इसका मतलब होगा लेफ्ट लोअर क्वाड्रेंट, ठीक है, लेफ्ट लोअर क्वाड्रेंट। सेम ऐसे ही दूसरे नंबर क्या बोलेंगे, left L U Q, L U Q in short जब बोलेंगे लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट। सेम तीन नंबर को आप कहेंगे तो R L Q right lower quadrant, ठीक है, ऐसे ही नाम देने वाले हैं इसको। ओके सर, तो थोड़ा सा अंगों के बारे में डिस्कस करते हैं कि क्या क्या कौन सा अंग आ सकता है। जैसे अगर हम बाले तो लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट में क्या क्या आ सकता है, लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट में आप क्या सोचते हैं क्या आएगा लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट में, अगर कुछ आना हो तो?
क्या क्या हो सकता है सर? एक तो लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट पे अगर अंगों का पता है तो थोड़ा सा इजी रहेगा, नहीं पता तो देखो बहुत दिक्कत होगी, आपको समझ नहीं आएगी कुछ भी चीज, है ना। लमसम अगर आपको ऑप्शन दिया जाए तो ज्यादा अच्छे से रहेगा ना रहे, जैसे पेनक्रियाज डेफिनेटली इधर से होती होती है, ऐसे होती है पेनक्रियाज, ठीक है। ऊपर से हमारी ईसोफेगस आती है, वो इधर स्टमक बना देती है ऐसा करके कुछ, ठीक है, पेट, और पेट से फिर छोटी आंत ऐसे ऐसे निकलती है, और फिर वो बड़ी आंत होकर के ऐसे करके नीचे से निकल जाती होती है ऐसा, ठीक है। और बीच में जो है आपकी पेनक्रियाज यहाँ लगी होती है। तो लेफ्ट में आप पेनक्रियाज को मेजर ऑर्गन मान सकते हैं। एक एक अंग लिखता हूं मैं, बाकी आपको आगे पढ़ते हैं। इधर की साइड में आपका लीवर लगा होता है ऐसे करके, ठीक है, लीवर। राइट अपर क्वाड्रेंट में आप लीवर को सोच सकते हैं, ठीक है, हालांकि किडनी भी दोनों में आती है, लेफ्ट राइट इसी में, ठीक है। और राइट साइड लोअर में अगर आप देखें तो यहां पर छोटी आंत आएगी और इधर से अप ऊपर बढ़ेगी, तो यहीं पर अपेंडिक्स जो है आपका, अपेंडिक्स, छोटी और आंत का नाम होता है लास्ट में इलियम, और बड़ी आंत का शुरुआत में नाम होता है आपका सीकम। तो इलियोसीकल वॉल्व यहां पर मिलेगा, इलियोसीकल वॉल्व, डॉक्टर नेम रानी मैम दिख रहा होगा इलियोसीकल वॉल्व, ठीक है। और लेफ्ट लोअर क्वाड्रेंट में आपको क्या मिलने वाला है सर? इस साइड में आपको सिग्मोइड कोलन, लार्ज इंटेस्टाइन का जो डाउन साइड में जाता है सिग्मोइड कोलन इधर मिलेगा, सिग्मोइड कोलन, ठीक है। ऐसे नाम हो गए मेजर मेजर अंगों की। मोटे तौर पर है, एग्जैक्टली ऐसा ही हो ये जरूरी नहीं है, क्योंकि क्वाड्रेंट आपका अलग अलग तरीकों से आप थोड़ा सा डिफाइन करते हैं, बुक्स में थोड़ा बहुत अलग अलग मिल जाएगा, ठीक है, ओके। तो अब देखते हैं इसके नाम देखते हैं। तो एब्डोमिनल को कहते हैं, सब डिवाइड करते हैं चार भागों में, फोर क्वाड्रेंट, और और ज्यादा छोटे सूक्ष्म भागों में बांटते हैं तो नाइन एरिया रीजन में बांट लेते हैं, नाइन रीजन या फोर क्वाड्रेंट ये हम बांटते हैं। चार तो चौथा हिस्सा हो गया, रीजन की बात करते हैं तो वो नाइन होते हैं पेट में जब बांटते हैं, ठीक है। और ज्यादा बारीकी से काटने के लिए हम पेट को, अंग को डिफाइन करने के लिए रीजन में बांटते हैं, मोटे तौर पर बांटते हैं फोर क्वाड्रेंट में, जो ज्यादा गहराई में बांटते हैं नाइन एरिया, उससे ज्यादा गहराई में बांटने की हमने को आवश्यकता नहीं होती, इसलिए उसके बाद में कुछ भी नहीं है, नाइन के बाद में कुछ नहीं है, ठीक है, नाइन एरिया के बाद में कुछ भी नहीं है, नाइन रीजन के बाद में। The quadrant are labelled by location, location के हिसाब से नाम होते हैं, जैसे आपने नाम दिया right upper quadrant, right lower quadrant, left left upper quadrant, left lower quadrant, ये नाम दे दिया। नाइन रीजन होते हैं वो भी अपने अंगों के अनुसार, nine region are smaller than four abdomino pelvic quadrant, abdominal और पेल्विक के क्वाड्रेंट से छोटे होते हैं। इनमें नाइन रीजन्स के अंतर्गत आप अलग अलग नाम दे देते हैं, राइट हाइपोकॉन्ड्रिक, राइट लंबर, ऐसे ऐसे नाम दे देते हैं इनके, ठीक है। ये नाम हम आगे देखते हैं, एक एक को ऐसे नाम दे देते हैं इनके। तो देखो क्वाड्रेंट के नाम दिए तो हमने नाम दिया right left upper quadrant. Left upper quadrant देखो इधर वाला है, पिक्चर में आपको दिख रहा हो ये वाला हिस्सा, ठीक है, इसको मैं एक नाम दे देता हूं, वन नंबर जो है आपका लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट है, ठीक है। Left upper portion of liver, liver का देखो ऊपर का थोड़ा सा हिस्सा है, आ गया इधर, ठीक है। Larger portion of stomach, stomach का लगभग सारा हिस्सा आ गया। लेफ्ट किडनी जस्ट पीछे स्टमक की होती है वो आ गई, स्प्लीन आ गया, है ना। ऐसे ट्रांसवर्स कोलन मतलब जो इस तरीके से समानांतर चलती होती है वो इससे आ गई, नीचे आ रही है इंटेस्टाइन नीचे साइड वो आ जाएगी, और स्मॉल इंटेस्टाइन का कुछ पार्ट ये आ गया लेफ्ट अपर में। सेकंड नंबर पर अगर हम बात करें right upper quadrant, right upper, right upper में क्या आएगा, ये दूसरा नंबर है।
Right side of liver, gall bladder, right kidney, थोड़ा छोटे पेट का थोड़ा सा हिस्सा जो पाइलोरिक स्फिंक्टर कहलाता है हमारा लास्ट का हिस्सा, ठीक है, असेंडिंग ऊपर चढ़ती हुई आंत और समानांतर चलती हुई ट्रांसवर्स कोलन, ठीक है, छोटा थोड़ी आंत, छोटी आंत का भाग। लेफ्ट लोअर की बात करें, ये रटना नहीं है किसी को भी, कोई विद्यार्थी रटने की कोशिश करना चाहते तो कर लेना, बट रटना मत, जैसे जैसे एनाटॉमी पढ़ते जाओगे आपको एक क्वाड्रेंट वैसे दिमाग में बैठ जाएगा कि हाँ कौन सा हिस्सा हमारा लगभग कहां पर एग्जिस्ट करता है, ठीक है। लेफ्ट क्वाड्रेंट की अगर हम बात करें तो लेफ्ट हिस्से में छोटी आंत, ठीक है, लेफ्ट क्वाड्रेंट कौन सा होगा, लोअर क्वाड्रेंट, यानी ये तीन नंबर इसको दे देंगे हम नाम, ठीक है, तीन नंबर लेफ्ट लोअर, तो तीन number small intestine, some of the large intestine, कुछ लार्ज इंटेस्टाइन का हिस्सा आ गया, और फीमेल के रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हो जाएंगे, फीमेल के दोनों साइड होते हैं ना, जो ओवरीज जहां से प्रोड्यूस होती होती है, फैलोपियन ट्यूब्स दोनों साइड होते हैं, तो कुछ हिस्सा आ गया लेफ्ट का, और लेफ्ट यूरेटर आ गया, मूत्र नलिका, ठीक है, जहां से किडनी से यूरिन बनकर के नीचे ब्लैडर में जाता होता है। राइट लोअर क्वाड्रेंट की बात करें, चार नंबर हिस्सा इस इधर वाले को देंगे, तो इधर में सीकम आ गया, बड़ी आंत का पहला भाग, अपेंडिक्स आ गया, स्मॉल इंटेस्टाइन का इलियम का लास्ट पार्ट आ जाएगा, राइट फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स और राइट यूरेटर मूत्र नलिका दाएं दाएं वाली, ये शब्द आ जाएंगे आपके फोर क्वाड्रेंट में, ऐसे एग्जिस्ट करेंगे। रटना नहीं है, मोटे तौर पर कॉमन सेंस से याद रखना, कुछ कुछ बुक्स में हल्का फुल्का अंग आगे पीछे मिल जाएगा, क्योंकि किसी ने थोड़ा सा ज्यादा गहराई से छाप दिया, किसी ने मोटे तौर पर छाप दिया, ठीक है। जैसे मैं ये कहूं कि केवल स्टमक, अब एकमात्र स्टमक शब्द मैं चूज करूं, आप चारों में से एक ऑप्शन चूज करिए, स्टमक किधर लाई करेगा, मुझे एक ही उत्तर चाहिए रेनू अंतिम मैम, आपसे मुझे एक ही उत्तर चाहिए, स्टमक किस साइड लाई करेगा? स्टमक पूरे हम बाहरी वाले पेट को नहीं कि स्टमक होता है जिस जो फूड को स्टोर करता है, जैसे इसोफेगस से जुड़ा होता है अंदर के, लेफ्ट अपर में जाएगा सर स्टमक। और बुक में अगर आप गहराई से पढ़ेंगे तो सर स्टमक को हमने तो पढ़ा था सर कि राइट में भी है, तो स्टमक का हल्का सा छोटा सा हिस्सा है ना वो राइट में चला जाता है, अदरवाइज मोटे तौर पर मेजोरिटी पार्ट जो है स्टमक का किधर रहेगा, लेफ्ट में रहेगा, ठीक है। ऐसे ही थोड़ा सा वर्गीकरण किया जाता है, याद रख लेंगे, कोई बड़ी बात तो नहीं है ना ये। ओके सर, और ज्यादा गहराई से बांटने लगे, गहराई में, क्योंकि ऑपरेशन जब करते हैं आपको छोटे छोटे रीजंस को बांटना पड़ता है कि मैं इस पार्ट का ऑपरेशन कर रहा हूं, यहां पर ये चीजें ऐसे ऐसे अच्छे से, तो उस टाइम आपको और बारीकी से बांटना पड़ता है इसको। तो आपको क्या किया जाता है, फोर क्वाड्रेंट, चार क्वाड्रेंट, ठीक है, पेट को बराबर हिस्सों में बांटा। लेफ्ट जब हम नाइन रीजन बांटते हैं, नाइन रीजन या नाइन रीजन के साथ में एरिया बोल दें आप, ठीक है, बांटते हैं, तब आपको दो लाइनें क्रॉस करनी पड़ती है, बीच में से दो ही ऊपर से दो ही बीच में से सेक्शन बनानी पड़ते हैं, तब आपके नौ रीजन है, दो तीन चार पांच छह सात आठ और नौ, ऐसे नौ हिस्से हो जाते हैं आपके, ठीक है, नाइन रीजन। तो नाइन रीजन है। थोड़ा सा एक बार आप आज के लिए इतना ही करेंगे, थोड़ा सा एक बार आप यूट्यूब पर, गूगल पर या बुक्स में पहले पढ़ के आना, या मेरी previous recorded lecture already available है उनसे देखना, ठीक है, तो आपको थोड़ा ज्यादा समझ में आएगा। पहले समझे होंगे तो थोड़ा क्वेश्चन अच्छे बनते हैं, समझ में अच्छे से आता है, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही, थैंक यू टू ऑल, धन्यवाद आप सभी का, थैंक यू सो मच।